आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।
ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। बोले देवादिदेव श्री चंद्र प्रभु भगवान की जय। बोले देवादिदेव श्री पार्श्वनाथ भगवान की। बोले आचार्य चार्य चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज की। बोले आचार्य रत्न एक सौ आठ श्री अजित सागर जी महाराज की। गुरुवर आचार्य कल्प एक सौ आठ सन्मति सागर जी महाराज की। बोले जैन धर्म की जय। इसी श्रृंखला में सोलह कारण भावना के साथ आज की भावना हमारी त्याग भावना है। शक्ति तस त्याग, शक्ति पूर्वक त्याग कीजिए। यहाँ पर त्याग का अर्थ दान भी कहा गया है, क्योंकि जो व्यक्ति दान करता है वो अपने मन से, अपने आत्मस्वरूप से उस वस्तु का त्याग भी कर देता है। क्योंकि जब तक दान देते समय अगर हमारी ये भावना बनी रही कि मेरा नाम हो, मेरा नाम हो, तो वह दान भी ऊसर ज़मीन के समान होता है, उसका कोई फल मिलता नहीं है। इसलिए दान देते समय यही भावना करिए कि जो दे दिया वो याद भी न रहे। आज हमारे मंदिरों में गुप्त दान की एक पेटी रखी जाती है, उसके अंदर भी अगर हमें दान करना है, अपने जेब से निकालो और बिना देखे उसमें डाल दो, ताकि तुम्हें अपने आप ही पता ना चले कि हमने क्या दान किया। इसलिए जब तक हमें इस भावनाओं से दान नहीं करेंगे तब तक हमारा कल्याण नहीं हो सकता है। क्योंकि हमारे आचार्यों ने कहा है, दान छपा छपा के नहीं, दान छिपा छिपा के करना चाहिए। मुट्ठी बंद के दान होना चाहिए, खोल के नहीं। अगर खोल के दान देते हैं तो हमारे क्या होता है, अभिमान होता है, अहंकार की भावनाएं बनती है। इसलिए त्याग वही कहलाता है कि जिसको देने के बाद, त्याग करने के बाद उसका नाम भी हमें याद न रहे। क्योंकि हमारे जीवन में यही भावना है कि भाई हम आज हमने आलू का त्याग किया, आज चीनी का त्याग किया, आज घी का त्याग किया, आज दाल का त्याग किया। ये भी अगर हमारी भावना रोज़ की भी होती है तो भी हमें उस चीज़ को खाते समय याद नहीं होती कि मैंने आज दाल का त्याग किया है, ताकि ये भावनाएं अगर हमारे अंदर चली गई तो हमें क्या होता, अहंकार उत्पन्न हो जाता है। इसीलिए दान और त्याग एक ही शब्द है। दान कहिए चाहे त्याग कहिए, लेकिन अंतर बहुत है। दान ऊपर की लगाने की दवाई है। कहीं अगर दर्द हो गया, फोड़ा हो गया, कुछ भी हो गया, तो दान एक ऐसा होता है जैसे मलहम लगा देते हैं, उसमें थोड़ा बहुत ठीक होता है। परंतु त्याग क्या चीज़ है? जो पेट में खाई जाती है गोली अथवा पिया जाता है दवाई, वो हमारा त्याग है, वो जड़ मूल से नष्ट करता है। और ऊपर की दवाई जितनी भी लगाते हैं वे हमारी धीरे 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 समाप्त होती है। इसी प्रकार दान हमारा छिपा छिपा के करिए, पाप हम खोल के करें। पाप खोल के करेंगे तो दुनिया में बढ़ जाएगा, और दान छिपा के करेंगे तो हमारे अंदर हमें फल देगा। आज हमारे आचार्य कहते हैं दान देने से क्या होता है, दान देने से क्या होता है, यहाँ का फल तो आपको मिलेगा ही, यहाँ तो क्या चीज़ होता है, यश होता है, कीर्ति फैलती है, और मरने के बाद हमें भोग भूमि मिलती है। दान के प्रभाव से ही जीव भोग भूमि जाता है और वहाँ पर पलों की आयु भोग कर फिर स्वर्ग में जाता है, वहाँ सागरों की आयु भोगता है। तो आप सोचिए, एक बार दिया हुआ दान त्याग पूर्वक भोग भूमि के सुखों को देता है और इसके पश्चात स्वर्ग के सुखों को भोगता है, और फिर मानव बन करके दान के फल से चक्रवर्ती आदि फल भी प्राप्त करते हैं। तो आप सोचिए दान का कितना बड़ा महत्व है। दान वही कहलाता है जो त्याग पूर्वक दिया जाता है। दान चार प्रकार का होता है, आहार दान, औषध दान, ज्ञान दान और अभय दान। चार प्रकार का दान सभी जानते हैं, परंतु चार प्रकार का दान और भी होता है। पात्र दत्ती दान, करुणा दत्ती दान, समदत्ती दान और अन्वय दत्ती दान। ये चार प्रकार का दान होता है। पात्र दत्ती किसे कहते हैं? जो हमारे मुनि हैं, आचार्य हैं, आर्यिकाएं हैं, क्षुल्लक क्षुल्लिकाएं हैं, ये हमारे दान के पात्र होते हैं। इन्हें पात्र कहते हैं, क्योंकि हमारा दान अच्छे पात्र में दिया जाएगा तो अच्छा फल मिलेगा, खोटे पात्र में दिया जाएगा तो कुभोग में जाना पड़ेगा। इसलिए पात्र दत्ती दान हमारे मुनि आर्यिका श्रावक श्राविका के लिए चार प्रकार का दान कहा गया है। इसके पश्चात करुणा दान, करुणा माने दयापूर्वक दान दो।
भूखे को भोजन दो, ये हमारी करुणा दान है। हमारे अंदर दया भाव उत्पन्न हो जा, कोई भूखा है उसे हमें खिलाएं, जिसके पास कपड़ा नहीं है उसे कपड़ा दें, ये हमारा करुणा दान है। तीसरा दान समदत्ती दान, समान समान वालों को दान दीजिए। जिस प्रकार हम यात्रा करके आते हैं तो अपने समाज को भोजन कराइए। मंदिर में बड़े बड़े अनुष्ठान करते हैं, इसके पश्चात अपने समाजों को भोजन कराइए। इसके पश्चात अगर हमारी शादी लड़की की करनी है, वो भी एक कन्यादान कहलाता है, ये भी समदान है। कन्या भी किसको दें? जो हमारे सम हो, समदान दो। अगर ऊपर वालों को दोगे तो आपकी कोई महत्ता नहीं होगी, और नीचे वालों को दोगे तो उसको कितना भी देते चले जाओ उसके पेट पूर्ति नहीं होती है। इसलिए कन्यादान भी हमें समदान में देना चाहिए। इसीलिए हमारा जीवन इसी दानों में पूरा होना चाहिए। और अंत का दान कौन सा है? अन्वय दत्ती दान। मरते समय जब जीवन हमारा समाप्त हो और हमारी भाषा निकल रही हो और हमें ज्ञान हो तो क्षेत्रों में दान दीजिए। इसके पश्चात जो बच गया वो अपने परिवार में दे दीजिए, और जो उसके बाद भी बचा वो अपने पुत्र को दे करके अन्वय दत्ती दान पूर्ण कीजिए, ताकि परिग्रह से रहित होकर के मानव जो समता भाव से समाधि पूर्वक मरण करता है वह भी स्वर्ग में चला जाता है। तो आप सोचिए, इस प्रकार का दान देते हुए हमें त्याग करना चाहिए, और त्याग से ममता हमारी जब हट जाएगी तो वही दान हमें फल का प्राप्ति कराएगी। इसीलिए प्रत्येक मानव को आज का दिन त्याग का दिन है। जितने भी शक्ति अनुसार हम मंदिरों में दान करें, ताकि जिसके द्वारा हमारा अंतिम सुख की प्राप्ति हो। बोले चंदा प्रभु भगवान की जय, बोले पार्श्वनाथ भगवान की जय।
आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Subscribe कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।